नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, सभी का स्वागत है सक्सेस ऑनलाइन क्लासेस में। हम अध्ययन कर रहे हैं शिक्षा मनोविज्ञान और शिक्षा मनोविज्ञान के अंतर्गत हम विकास के जो सिद्धांत है, यानी जो विकास की अवस्थाएँ हैं और फिर विकास के मुख्य रूप से जो सिद्धांत आते हैं उनके बारे में हम बात कर रहे हैं। उम्मीद करते हैं कि आप निरंतर जुड़े हुए हैं, आराम से पढ़ाई कर रहे हैं, बिल्कुल रुचि के साथ जुड़े रहें, क्योंकि हमारा टारगेट जब तक सफल नहीं हो जाता, और टारगेट क्या है, एग्ज़ाम में सफलता प्राप्त करना, तो जब तक अपनी रुचि बनाए रखिए, थकावट को दूर रखिए और बिल्कुल आराम के साथ बिना किसी टेंशन के हर क्लास अटेंड कीजिए और उसको समझने का प्रयास कीजिए। हम बिल्कुल इजी तरीके से आपके स्तर के अनुसार जो आपके एग्ज़ाम का लेवल है, हम प्रयोगशाला सहायक की बात कर रहे हैं और प्रयोगशाला सहायक में कैसे प्रश्न आते हैं, किस प्रकार के प्रश्न आ सकते हैं, हमें बिल्कुल उनके अनुसार चलना है और उनको याद करते हुए चलना है। आपको बस करना है कि कक्षा में जब भी शुरू करें वीडियो तो बिल्कुल रुचि बनाए रखें, क्योंकि रुचि के साथ जो चीज़ याद की जाती है वो थोड़ी सी जल्दी स्थायी हो जाती है। तो शुरू करते हैं। हम बात कर रहे थे सिद्धांतों की। पिछली क्लास में हमने थोड़ा सा डिस्कशन किया था कि प्रमुख रूप से जो विकास या बाल विकास के जो सिद्धांत हैं उनमें से प्रश्न काफ़ी बनते हैं। तो उसमें हमने मनोलैंगिक अवस्था जो सिगमंड फ्रायड की, याद होगा आपको, पांच अवस्थाओं का हमने वर्णन किया था आराम से, कहाँ कहाँ प्रश्न बनते हैं, कहाँ आप गलत कर सकते हो, कहाँ कंफ्यूजन होता है, पूरा कंक्लूज करके एक एक चीज़ आपके सामने स्पष्ट की। अब एक महत्वपूर्ण सिद्धांत आता है और वो आता है अगला इरिक्सन। इरिक्सन का सिद्धांत है, उस सिद्धांत का नाम है मनोसामाजिक सिद्धांत। बहुत ही अच्छा सिद्धांत है और इसमें हंड्रेड परसेंट है कि आपका एक प्रश्न तो आएगा ही आएगा, ज़्यादा भी आ सकते हैं लेकिन एक प्रश्न तो आपको मिलना ही है। तो एक प्रश्न के लिए हमें क्या-क्या चीज़ें याद करनी है, कहाँ प्रश्न बन सकते हैं, किस प्रकार के अभी तक अन्य एग्जामों में जो प्रश्न आए हैं उसमें से जो तथ्यात्मक आंकड़े हैं वो हमें सही ढंग से याद करने हैं। तो हम बिल्कुल इजी लेवल से तो रुचि बना लें, अटेंशन बना लें और शुरू करते हैं आराम से एक एक चीज़ को आपके सामने बिल्कुल स्पष्ट करते हुए। तो रुचि के साथ बने और शुरू करते हैं हमारे क्लास। हम बात कर रहे हैं इरिक्सन का मनोसामाजिक सिद्धांत। कुछ फैक्ट लिए थे हमने कि कौन-कौन से सिद्धांत है, क्या है। पहले हमने थोड़ा सा डिस्कस किया था कि मनोलैंगिक सिगमंड फ्रायड, मनोसामाजिक सिद्धांत इरिक्सन का है। तो इरिक्सन का मनोसामाजिक सिद्धांत शुरुआत करते हैं। सबसे पहली बात यही कि प्रतिपादक कौन है। तो इस सिद्धांत के जो प्रतिपादक हैं वो हैं इरिक इरिक्सन। इरिक इरिक्सन, बिल्कुल सिंपल आराम से। एरिक इरिक्सन, एरिक इरिक्सन थे, ये नव फ्रायडवादी थे।
नव फ्रायडवादी, ठीक है। फ्रायड की जो विचारधारा थी, मनोविश्लेषण थी, हमने थोड़ी सी डिस्कस की है, आगे व्यक्तित्व में आएगा तब और थोड़ा सा डिटेल में करेंगे। यहाँ थोड़ा सा ये रखना है कि ये नव फ्रायडवादी यानी फ्रायड के जो शिष्य थे उनके रूप में आगे जो विचारधारा को बढ़ाया, तो नव फ्रायडवादी विचारक के रूप में ये जाने जाते हैं। बिल्कुल point wise point according exam के। फिर क्या था, एरिक एरिक्सन ने अपने सिद्धांत में, अपने सिद्धांत मतलब अपने सिद्धांत का नाम है मनोसामाजिक सिद्धांत, मनोसामाजिक सिद्धांत, साइको सोशल थ्योरी, जो अपना सिद्धांत है साइको, इसमें क्या किया इन्होंने दो तत्वों पर, कौन से कारक, पहला इन्होंने जैविक कारकों, जैविक कारकों व सामाजिक कारकों पर बल दिया। देखिए सिंपल है, नव फ्रायडवादी थे, सीधा सा पहला प्रश्न, सीधा सा फैक्ट आ सकता है कि मनोसामाजिक सिद्धांत या साइकोसोशल थ्योरी के प्रणेता कौन है, प्रतिपादन कौन है, तो सीधा उत्तर क्या लिखना है, एरिक्सन। क्लियर, पहला सवाल। अब आगे बढ़ते हैं कि ये जो सिद्धांत है मनोसामाजिक सिद्धांत है, इस मानव सामाजिक सिद्धांत में कौन से कारक, इन्होंने कहा है कि एक तो जैविक कारक और दूसरे हैं सामाजिक कारक, ये दो प्रभावित करते हैं, इसीलिए इस सिद्धांत का नाम क्या पड़ गया, मनोसामाजिक, यानी जैविक और सामाजिक कारकों का बहुत ज़्यादा इस सिद्धांत पर प्रभाव पड़ता है, इसलिए हम इसे क्या कहते हैं, इसलिए अब इसे हम मनोसामाजिक सिद्धांत कहते हैं। बिल्कुल इजी है, समझ में आएगा, रुचि के साथ बने रहें, ठीक है। फिर इन्होंने क्या किया, एरिक्सन ने तीन तत्वों पर बल दिया, तीन तत्वों या कारकों पर, तीन तत्व कह लें या तीन कारक कह लें, कौन कौन से, पहला इन्होंने कहा शरीर, दूसरा इन्होंने कहा अहम, समझेंगे अभी अहम, और तीसरा इन्होंने कहा समाज या संस्कृति, समाज कह दें या संस्कृति।
देखिए कितने कारक महत्वपूर्ण बताए, तीन कारक बताए। यहाँ सवाल बन सकता है कि निम्न में से कौन सा एक कारक इरिक्सन ने नहीं बताया है। तो तीन कारक प्रमुख बताए इसने कहा। पहला तो है जो शरीर है, शरीर यानी हमारी बॉडी, बॉडी है वो किस प्रकार से कार्य करती है, कौन-कौन से आगे सकारात्मक और नकारात्मक इसमें शक्तियां आती है, उन शक्तियों में किस प्रकार से डिसीजन लेने का कार्य करता है, तो शरीर की महत्वपूर्ण भूमिका है। दूसरा है अहम, अहम यानी ईगो। जब हम फ्रायड को पढ़ते हैं तो फ्रायड में ये वर्ड आता है ईगो। ईगो वास्तव में क्या है? तीन प्रकार का व्यक्तित्व का प्रकार बताया गया है, इद, ईगो, सुपर ईगो। इद यानी इदम, ईगो यानी अहम और सुपर ईगो यानी परम अहम। ये तीन प्रकार की अवस्थाएं आती है जो सिगमंड फ्रायड ने दी है। तो उसमें से जो अहम वर्ड है, अहम होता है वास्तविकता की अवस्था, जो हमारा वर्तमान जीवन है जिसमें हमें पता होता है क्या सही है क्या गलत है, ये कार्य मैं ये करूंगा तो मुझे इसका क्या परिणाम प्राप्त होगा, यानी जिसका रिजल्ट मुझे पता है, कार्य क्या कर रहा हूं ये भी मुझे पता है, यानी वर्तमान की स्थिति की जो बात करता है वो क्या करता है, वो अहम बात करता है। तो इन्होंने अहम पर बल दिया और अहम पर बल देने के कारण ही इनको अहम मनोवैज्ञानिक भी कहा जाता है, अहम मनोवैज्ञानिक भी कहा जाता है। सिंपल है, फैक्ट है, नॉर्मल। तो तीन तत्व याद रखने हैं, पहला है शरीर, दूसरा है अहम और तीसरा क्या है, समाज या संस्कृति, यानी सोशल जो एनवायरनमेंट है वो क्या है, समाज भी बच्चे को क्या करता है, प्रभावित करता है। तो तीन चीजें समझ में आई, आगे और लेते हैं वापिस। मनोसामाजिक सिद्धांत, प्रेरणा कौन है, एरिक इरिक्सन। ये क्या थे, नव फ्रायडवादी थे। ये जो सिद्धांत है वो किन तत्वों पर, पहले तो जैविक कारक और सामाजिक कारक पर बल देता है, इसीलिए सिद्धांत का नाम पड़ गया मनोसामाजिक सिद्धांत। और इरिक्सन जो है वह तीन तत्वों को महत्वपूर्ण मानते हैं, कारकों को। पहला कहता है शरीर, दूसरा अहम और तीसरा समाज या संस्कृति। और इसमें भी अहम पर विशेष बल देते हैं, इसीलिए इसे अहम मनोवैज्ञानिक कहा जाता है। बिल्कुल क्लियर, आगे बढ़ते हैं। पॉइंट वाइज, इरिक्सन ने इस सिद्धांत में, इरिक्सन ने इस सिद्धांत में विकास की कितनी अवस्थाएं बताई, तो लिखना है आठ अवस्थाएं। इंपॉर्टेंट, फिर ये फैक्ट बन गया। इरिक्सन ने मनोसामाजिक सिद्धांत या अपने विकास के सिद्धांत में कितनी अवस्थाएं बताई है, चार, छह, आठ, दस। तो दूसरा हमारा फैक्ट क्या तैयार हुआ, याद रखना कितनी अवस्थाएं बांटी है, आठ अवस्थाएं बांटी या आठ अवस्थाओं के रूप में अपने सिद्धांत को प्रतिपादित किया है। इन्होंने जो ये आठ सिद्धांत या आठ अवस्थाएं बताई है, ये अवस्थाएं संपूर्ण जीवन अवधि, संपूर्ण जीवन अवधि पर बनाई गई है। यानी इरिक्सन ने क्या किया है, जो संपूर्ण जीवन काल है, यानी जब जीवन प्रारंभ होता है जीरो से और फिर लगभग आगे निरंतर चलता रहेगा, तो इसने संपूर्ण जीवन को अवस्थाओं में वर्णित किया है। बाकी हमने पढ़ा फ्रायड था, फ्रायड ने क्या किया, पांच अवस्थाएं बताई, और पांच अवस्थाएं कितनी एज तक, किशोरावस्था तक, यानी हमने कहा था जीरो से अठारह माह, फिर अठारह माह से तीन वर्ष, तीन से पाँच वर्ष, फिर पाँच से सीधा कहा छः से बारह वर्ष और बारह से अठारह वर्ष, जो लास्ट है जननांगी अवस्था सिगमंड फ्रायड की जो हमने पढ़ी है। तो थोड़ा थोड़ा याद करते चलिए, रुचि है, टेंशन मत लीजिए, तनाव मत लीजिए, इंटरेस्ट के साथ पढ़िए और अवस्थाओं को बिल्कुल सार रूप में आपको ग्रहण करना है तो कहीं दिक्कत नहीं। वीडियो देखा, समझा, याद किया और उसको रिवाइज किया तो कहीं चीज़ असंभव नहीं है। तो वहाँ पांच अवस्थाएं थी, किशोरावस्था तक लिया, लेकिन ये इरिक्सन है कि इसने आठ अवस्थाएं ली और संपूर्ण जीवन काल को, यानी सीधा सवाल आ जाएगा संपूर्ण जीवन काल को अवधियों में बांटने वाला कौन मनोवैज्ञानिक था, तो कौन है, इरिक्सन। इसने संपूर्ण जीवन को क्या है, अलग अलग अवधियों में बांटा है और संपूर्ण जीवन में जो विकास है, जो मनोसामाजिक सिद्धांत का विकास है, वो किस प्रकार से चलता है, उसको आराम से डिटेल के साथ समझाया है। हम भी समझते हैं। तो संपूर्ण जीवन काल को इस अवधि में समझाया है। फिर इन्होंने कहा है कि जो ये आठ अवस्थाएं हैं, इन आठ अवस्थाओं में प्रत्येक अवस्था के अंदर, प्रत्येक अवस्था प्रत्येक अवस्था में संघर्ष चलता है। प्रत्येक अवस्था में क्या चलता है, प्रत्येक अवस्था के मध्य संघर्ष होता है। संघर्ष किसमें होता है, दो प्रकार की शक्तियों में। दो प्रकार की जो शक्तियां हैं, उन दो प्रकार की शक्तियों में हमेशा संघर्ष चलता है। दो शक्तियों में एक होगी नकारात्मक और एक होगी सकारात्मक। सिंपल है, एक होगी नकारात्मक और एक होगी सकारात्मक। तो इन दोनों के मध्य जब संघर्ष चलेगा तो उसके परिणाम स्वरूप जो चीज ज्यादा एक्टिविटी है, सकारात्मक पे ज्यादा जोर दिया है, तो जो अगली अवस्था आएगी इस अगली अवस्था में ये आ जाएगा। एक अवस्था से दूसरी अवस्था तक निश्चित रूप से आगे चीज चलती रहेगी, और नकारात्मक अगर ज्यादा बल होगा तो अगली अवस्था में ये आ जाएगा। ठीक है। फिर दूसरी बात करता है, ये जो अवस्थाएं हैं जब इनके मध्य संघर्ष चलता है तो उन अवस्थाओं के मध्य जब संघर्ष चलता है तो एक प्रकार की मनो सामाजिक शक्ति मनोसामाजिक शक्ति या एक नैतिकता का विकास होता है। नैतिकता, जिसे बुनियादी नैतिकता कहा है, बुनियादी बुनियादी नैतिकता, यानी प्रत्येक अवस्था में, प्रत्येक अवस्था में क्या होगा, एक मनोसामाजिक शक्ति या एक बुनियादी नैतिकता का क्या होगा, विकास होगा। अब समझते हैं थोड़ी बात कहना क्या चाहता है। देखिए, इरिक्सन का सिद्धांत है, संपूर्ण अवधि जीवन की मानी है और अवस्थाएं कितनी बताई है, आठ अवस्थाएं बताई है। और इन आठ अवस्थाओं में कहा है कि प्रत्येक अवस्था में क्या चलता है, संघर्ष चलता है, अंतर्द्वंद चलता है। और इस संघर्ष के परिणाम स्वरूप बालक में जिस एक्टिविटी, जिस शक्ति पर अधिक बल दिया जाता है वो शक्ति क्या हो जाती है, अगली अवस्था में आ जाएगी। आपने सकारात्मक विचार दिया है तो सकारात्मक विचार क्या होगा, अगली अवस्था में निश्चित रूप से आपके सामने होगा। और यदि आपने बच्चे पर उस समय उस शक्ति पर ध्यान नहीं दिया तो निश्चित रूप से जो नेगेटिव है, नकारात्मक है, वो चीज़ क्या होगी, आगे आ जाएगी। और सकारात्मक चलेगी तो निश्चित रूप से उसमें बच्चे में क्या होगा, एक मनोसामाजिक शक्ति या बुनियादी नैतिकता है, उसका विकास होगा। ये समझने के लिए अब सवाल कैसे आते हैं, देखिए सवाल सीधा आएगा, जो आठ अवस्थाएं हैं उन आठ अवस्थाओं के हमें नाम याद करने हैं, ठीक है। कौन सी अवस्था, पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठी और आठवीं, आठ अवस्थाओं के नाम देखने हैं। दूसरा इसका आयु वर्ग, क्योंकि सवाल बनेगा किस आयु वर्ग में कौन सी अवस्था चलती है या किस आयु वर्ग में किन दो अवस्थाओं के मध्य संघर्ष चलता है, क्योंकि हमने कहा था एक सकारात्मक होगा एक नकारात्मक होगा। जैसे मैच होता है इंडिया वर्सेस पाकिस्तान, तो वैसे यहाँ भी क्या है, विश्वास बनाम अविश्वास या विश्वास वर्सेस अविश्वास, यानी दो शक्तियां एक साथ चलती है एक अवस्था में। यदि बच्चा अच्छा होगा तो उसमें क्या हो जाएगा, विश्वास मजबूत हो जाएगा, और जब विश्वास मजबूत होगा तो उसमें एक मनोसामाजिक शक्ति होगी, जो कहते हैं हम पहली अवस्था में आशा, होप, यानी होप का उसमें विकास होगा, और अगली अवस्था में वो सकारात्मक को ग्रहण कर लेगा। वरना क्या है, विश्वास नहीं हुआ तो बच्चा क्या होगा, अविश्वास का शिकार हो जाएगा। तो यहाँ अवस्थाओं में दो याद रखना है, सकारात्मक नकारात्मक, यानी किनके मध्य संघर्ष चल रहा है और उसका आयु वर्ग क्या है, और तीसरी बात कौन सी मनोसामाजिक शक्ति या बुनियादी नैतिकता का विकास होता है। तो सीधा आपको क्या होगा, आपको दो ग्रुप बनाएगा कि यह कौन से आयु वर्ग में है या इस आयु वर्ग में किन के मध्य संघर्ष चलता है, या और भी सवाल है जैसे बाल्यावस्था में किन के मध्य संघर्ष चलता है। तो हम सभी प्रश्नों की बात करेंगे, प्रश्नों के अनुसार उसको याद करेंगे और सब चीज़ को क्या करेंगे, समझेंगे। मैंने कहा डिटेल समझा पूरा, फिर आपको बताया कि सवाल कहाँ बन रहा है, किस प्रकार से बन रहा है, तो उसी के अकॉर्डिंग हमारा उद्देश्य है कि आपको याद करवाना और आपको रिवीजन करना और आपको सवालों तक पहुंचाना और आपका जो उद्देश्य है आपकी सफलता वहां तक आपको पहुंचाना हमारा उद्देश्य है। ठीक है, यहाँ चीज़ क्लियर हो गई।
क्या याद रखना है, कितनी अवस्थाएं हैं? आठ। संपूर्ण जीवन काल को क्या है, संपूर्ण अवधि में बांट दिया है। अवस्थाओं में क्या चलता रहता है? संघर्ष। संघर्ष किसमें? दो शक्तियों के मध्य, एक होगी नकारात्मक, दूसरी होगी सकारात्मक। जो शक्ति होगी उसका विकास अगली अवस्था में आ जाएगा। और प्रत्येक अवस्था में क्या होता है, एक मनोसामाजिक शक्ति कहें या बुनियादी नैतिकता की बात कहें, इसका भी साथ साथ क्या होता है, विकास होता है। अब बढ़ते हैं आराम से अवस्थाओं की ओर। पहली अवस्था, जैसा मैंने नाम कहा था कि शुरुआत क्या है, शुरुआत है विश्वास बनाम अविश्वास। विश्वास बनाम अविश्वास, ये पहली अवस्था, ठीक है, फर्स्ट अवस्था। अब क्या होगा, इस अवस्था का आयु वर्ग, अगर थोड़ा सा आपको ध्यान है, अगर आपने सिगमंड फ्रायड का जो हमने पढ़ा था उसको आपने ढंग से याद कर लिया है तो पांच अवस्थाएं आपका सपोर्ट करेगी। उस पांच अवस्थाओं की शुरुआती जो आयु वर्ग था वो इसमें भी पांच अवस्थाओं का वही आयु वर्ग है जो मैंने पहले वीडियो के शुरुआत में बात की थी कि जीरो से अठारह माह, अठारह माह से तीन वर्ष, तीन से पाँच, छः से बारह और बारह से अठारह। तो ये हमारा सपोर्ट है वो कि वो यहाँ आयु वर्ग है। तो आयु वर्ग क्या है, पहला जीरो से मतलब जन्म से, जन्म से अठारह माह, ये इसका फर्स्ट आयु वर्ग है। विश्वास बनाम अविश्वास यानी ट्रस्ट वर्सेस मिसट्रस्ट, यानी ट्रस्ट भी करते हैं मिसट्रस्ट भी करते हैं, दोनों प्रकार की जो अवस्थाएं हैं, दोनों अवस्था एक ही है और दोनों के मध्य क्या चल रहा है, संघर्ष चल रहा है, एक सकारात्मक है एक नकारात्मक है। शुरुआत क्या है, जीरो से अठारह माह, जीरो से अठारह माह की बात कर रहे हैं। अब इसमें क्या होगा, सिंपल सी बात है, बालक कह दें चाहे शिशु कह दें, बालक या शिशु। अब देखिए, आप देखिए एज ग्रुप क्या है, जीरो से अठारह माह, यानी छोटा शिशु है जो अभी तक बोल भी नहीं सकता, केवल अपनी शारीरिक क्रियाओं द्वारा, शारीरिक अनुक्रियाओं द्वारा अपने पेरेंट्स को अपनी तकलीफ है, अपने संवेग है वो बताता है। यानी रोकर उसको यदि शारीरिक क्रिया में बाधा होगी या किसी भूख लग गई है तो भी वो क्या करेगा, रोएगा। तो रोने से क्या है, हम माता पिता है वो समझते हैं कि वास्तव में बच्चा क्यों रो रहा है, यानी कोई न कोई इसको तकलीफ है। तो सीधी सी एक बात आती है कि जो फर्स्ट अवस्था है, विश्वास की अवस्था है, तो बच्चा है या बालक है या शिशु है, वह पूर्ण रूप से क्या होता है, वह पूर्ण रूप से अपने माता पिता, भाई माता पिता या संरक्षक कोई भी हो सकता है, उसके माता पिता हैं या उसका जो संरक्षक है, उस माता पिता या संरक्षक पर पूर्ण रूप से क्या करता है, वह निर्भर रहता है। रहता है कि नहीं रहता है? और शुरू में होगा पूरा डिपेंड रहेगा किस पर, पेरेंट्स पर, और वो डिपेंड करता है कि माता पिता क्या है, उसको क्या है, बच्चे को क्या है, शिशु को विश्वास है, और विश्वास किस पर है, अपने माता पिता या संरक्षक पर विश्वास है, क्योंकि वो उन पर क्या है, निर्भर रहता है, और उसे ये विश्वास है कि उसके माता पिता उसे किसी भी प्रकार का नुकसान नहीं होने देंगे। सीधा सा है, वो जानता है कि उसके जो माता पिता हैं वो माता पिता क्या है, उसे किसी प्रकार का नुकसान नहीं होने देंगे। उसे पता है वो रोएगा तो उसकी जो आवश्यकता है उसकी पूर्ति पेरेंट्स है वो संरक्षण कर देगा। वो गिरने लगेगा तो उसके पेरेंट्स क्या करेंगे, उसे संभाल लेंगे। यानी पहली अवस्था है, शुरुआत हो रही है किससे, विश्वास के साथ। हम एक इमेज बना रहे हैं, याद करते हुए चल रहे हैं, आपको आठ के आठ अवस्थाएं आराम से याद होगी, सवालों के अकॉर्डिंग होगी, कहीं रटने की ज़रूरत नहीं है, बस वीडियो देखना है, चीज़ को समझना है आराम से, बिल्कुल इजी वे में। ठीक है, विश्वास, हमने कहा बिलीव, तो बचपन है, यानी जैसे ही जीवन प्रारंभ हुआ बच्चा क्या कर रहा है, विश्वास कर रहा है। किस पर, माता पिता या संरक्षक, कि वो उसे किसी प्रकार का नुकसान नहीं होने देंगे। और माता पिता इस विश्वास को बनाए रखते हैं तो बच्चे में क्या होगा, विश्वास जगेगा। और उसमें एक प्रकार की जो हमने बात की थी बुनियादी नैतिकता, बुनियादी नैतिकता कहें या मनोसामाजिक शक्ति कहें, कौन सी, आशा, होप, इंपॉर्टेंट। उसमें क्या होगा, एक मनोसामाजिक शक्ति या बुनियादी नैतिकता का विकास होगा और वो है होप, आशा। उसे आशा है, विश्वास है कि निश्चित रूप से आगे वो जीवन में सफल होगा क्योंकि उसको नुकसान नहीं पहुंच रहा है, माता पिता पूर्ण रूप से उसका ध्यान रख रहे हैं, यानी उसका क्या हो रहा है, उसका विश्वास मजबूत हो रहा है। और वहीं दूसरी तरफ पेरेंट्स ध्यान नहीं देते हैं, बच्चा रो रहा है रोने दो, चिल्ला रहा है चिल्लाने दो, कहीं रख दिया आराम से बांध के भी रख देते हैं कहीं छोटे बच्चे को, तो ये चीज़ें क्या होती है, वहाँ उसका विश्वास होता है वो कमज़ोर हो जाता है और बच्चा किसका शिकार हो जाएगा, अविश्वास का। यानी दोनों चीज़ें चल रही है पॉजिटिव, यदि ध्यान दिया, निर्भर है पूर्ण रूप से पेरेंट्स पर, और पेरेंट्स उसको ध्यान देते हैं, नुकसान नहीं होने देते हैं, तो उसका विश्वास क्या बनता है, मजबूत बनता है, उसमें एक आशा, एक होप का विकास होता है। और दूसरी तरफ यदि पेरेंट्स ध्यान नहीं देते हैं तो बच्चा किसका शिकार हो जाएगा, बच्चा अविश्वास का शिकार हो जाएगा। सिंपल, याद क्या करना है वापस इसमें, पहला अवस्था का नाम, फर्स्ट अवस्था क्या है, विश्वास बनाम अविश्वास। दूसरी चीज याद करनी, इसका आयु वर्ग क्या है, वही जीरो से अट्ठारह माह। तीसरा याद करना तो कर लेना, पूर्ण रूप से डिपेंड रहता है किस पर, माता पिता या संरक्षक पर। और चौथा याद करना, इसमें कौन सी मनोसामाजिक शक्ति या बुनियादी नैतिकता का विकास होता है, तो वो है आशा। क्लियर। बढ़ते हैं आगे अवस्था की ओर। दूसरी अवस्था, आत्मनिर्भरता बनाम शंका या लज्जा।
ठीक है, सिंपल है। आत्मनिर्भरता बनाम शंका या लज्जा। सेकंड वही आयु वर्ग क्या है, देखिए जीरो से अठारह माह ले लिया तो यहाँ अठारह माह से तीन वर्ष, मैंने कहा था फ्रायड का अगर याद कर लिया तो थोड़ा सा आपका आसान हो जाएगा, क्योंकि पांच अवस्थाओं का जो आयु वर्ग है वो यहाँ भी वो का वो आयु वर्ग है, तो सपोर्ट करेगा हमारा। इमेज हमने जोड़ के की है। तो आत्मनिर्भरता बनाम क्या है, शंका और लज्जा। हमने पहले बात क्या की थी, विश्वास से जीवन क्या होता है, शुरू होता है। विश्वास से उसकी आशा है वो मजबूत होती है, और जब विश्वास मजबूत होगा तो अगली अवस्था में बालक क्या बनेगा, अगली अवस्था में बालक क्या बनेगा, आत्मनिर्भर बनेगा। यानी जब बालक का या जब हम शिशु का विश्वास मजबूत हो गया है, पहली अवस्था क्या थी, विश्वास, यानी विश्वास यदि उसका मजबूत हो गया है तो वह आत्मनिर्भर आत्मनिर्भर व्यवहार को क्या करेगा, आत्मनिर्भर व्यवहार को दर्शाएगा। आत्मनिर्भर व्यवहार को दर्शाना क्या करेगा, विश्वास मजबूत है तो वो क्या करेगा, छोटे मोटे जो घर में है उसमें आत्मनिर्भरता दिखाएगा। यानी कोई छोटा कार्य है, यानी एज ग्रुप क्या है अठारह से तीन माह, यानी वो खिलौना है छोटा, तो उस खिलौना को क्या करेगा, खुद उठाने का प्रयास करेगा। पानी की गिलास है, लोटा है, उसको भी क्या करेगा, खुद लेने की कोशिश करेगा। क्यों? क्योंकि उसका विश्वास मजबूत है, माता पिता ने उसका ध्यान रखा है, तो अब बच्चा करता है कि मैं एक्टिविटी कर सकता हूँ, यानी वो क्या है, आत्मनिर्भर व्यवहार की ओर आगे बढ़ेगा। और यदि पेरेंट्स है उसके आत्मनिर्भर व्यवहार है उसको आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं तो तो ठीक है, वरना बालक में क्या आएगा, वही नेगेटिव, बालक शंका या लज्जा का शिकार हो जाएगा। पॉजिटिव चलेगा तो आत्मनिर्भर व्यवहार, नेगेटिव चलेगा तो बालक क्या होगा, शंका और लज्जा आएगी, क्योंकि पहले से वो क्या है, अविश्वास का शिकार है। पेरेंट्स ने उसका विश्वास नहीं रखा, अविश्वास है तो अविश्वास से क्या आएगा, अविश्वास से शंका या लज्जा आएगा, उसे कि मैं ये कार्य कर ही नहीं सकता, क्योंकि पहले किया तब मैं गिर गया था, या पहले मैं रो रहा था, यानी वो क्रियाएं उसको याद आएगी और उसकी वजह से उसमें क्या आएगा, शंका या लज्जा उत्पन्न होगी। तो सीधी सी बात है। फिर वही बात, इसमें कौन सी मनोसामाजिक शक्ति, मनोसामाजिक शक्ति की बात करें या बुनियादी नैतिकता की बात करें, तो उसमें हमने क्या लिया था, आशा, और इसमें है इच्छा शक्ति, will power. ठीक है, इसमें क्या होगा, will power.
बच्चे में विल पावर बनेगी, यानी उसे पता है विश्वास मजबूत है तो विल पावर होगी कि ये कार्य मैं क्या है कर सकता हूं, तो अपना विल पावर क्या होगा, मजबूत होगा। और जब विल पावर मजबूत होता है तो निश्चित रूप से बालक क्या करता है, अच्छा विकास करता है, सफलता की ओर आगे बढ़ता है, तो विल पावर होगा। तो सिंपल। दूसरी अवस्था आत्मनिर्भरता, एज ग्रुप 18 माह से 3 वर्ष, आत्मनिर्भर व्यवहार को दर्शाएगा क्योंकि उसका क्या मजबूत हो गया है, विश्वास। और इसमें जो मनो सामाजिक शक्ति या बुनियादी नैतिकता है वो क्या है, विल पावर या इच्छा शक्ति। तो ये पॉजिटिव चलेगा और ये अगर नहीं होता है तो बालक क्या होगा, बालक शंका और लज्जा का शिकार हो जाएगा, पॉजिटिव से नेगेटिव भी जा सकता है। तीसरा लेते हैं पहल, पहल बनाम अपराध बोध। पहल बनाम क्या होगा, अपराध बोध, यानी तीसरी अवस्था है। हमने कहा था बच्चे का विश्वास मजबूत हो रहा है, विश्वास मजबूत है तो बालक क्या हो रहा है, आत्मनिर्भर हो रहा है। और आत्मनिर्भर होगा तो क्या करेगा, अब वो पहल करेगा, यानी कि ये कार्य की मैं पहल करूं, ये काम मैं कर सकता हूं, आप रहने दो, मैं जाके ये कार्य कर दूंगा। यानी जब बालक आत्मनिर्भर है, उसमें विल पावर है, इच्छा शक्ति है, तो अब क्या होगा, अब तीसरी जो अवस्था है वो है पहल बनाम अपराध बोध, दोनों चीजें आ रही है। फिर आयु वर्ग कौन सा है, आयु वर्ग, आयु वर्ग की हमने बात कर रखी है, फिर भी वापस करते हैं क्योंकि इस अवस्था के अनुसार आयु वर्ग देखिए 0 से 18 माह ले लिया, याद करते हुए चलते हैं, 0 से 18 माह, 18 माह से 3 वर्ष, अब लेते हैं 3 से 5 वर्ष, 3 वर्ष से 5 वर्ष, ठीक है, क्लियर। तीसरी अवस्था आई है। अब क्या करेगा, हमने कहा था विश्वास मजबूत हो गया, बच्चा आत्मनिर्भर हो गया, अब वो क्या करेगा, अपने आत्मनिर्भर व्यवहार की पहल करना प्रारंभ कर देगा, पहल करना प्रारंभ कर देगा। हम देखते हैं छोटा बच्चा होता है जिसका आत्मनिर्भर विल पावर अच्छा है, वो क्या करेगा, कार्यों की पहल करना प्रारंभ कर देगा। पहल कैसे, वो छोटे मोटे कार्य, यानी घर के कार्य, घर के छोटे छोटे कार्यों में मदद करता है। वो क्या करेगा बच्चा, अपनी पसंद के कपड़े पहनना, कोई पालतू जानवर आपने पाल रखे हैं तो पालतू पालतू जानवरों की देखभाल करना, ठीक है, सिंपल है। देखो पहल बनाम, हमने कहा क्या करेगा, आत्मनिर्भर व्यवहार, क्योंकि हमने कहा था विश्वास, और विश्वास से क्या आया, आत्मनिर्भरता। और जब आत्मनिर्भर व्यवहार है तो उस आत्मनिर्भर व्यवहार की क्या करना शुरू कर देगा, पहल करना शुरू कर देगा। क्योंकि छोटे मोटे कार्य घर में कर रहा है तो अब बच्चा क्या करेगा, पहल करेगा कि कोई भी चीज़ मंगाएंगे तो वो कहेगा मम्मा पापा मैं लेके आता हूँ, पानी भी मंगवाओगे तो वो कहेगा मैं लेके आऊँगा। छोटे पालतू जानवर आपने पाल रखे हैं तो उनकी ध्यान रखना, देखभाल करना, उन्हें प्रेम करना, स्नेह करना भी वो क्या करता है, प्रारंभ करता है। अपनी पसंद के कपड़े, क्योंकि आत्मनिर्भर है तो वो कहेगा नहीं ये कलर मुझे पसंद है, ये मेरे सही लग रहा है, यानी यहाँ पर वो अपने कपड़ों की पसंद भी बताने लगेगा कि मुझे कौन से कपड़े पहनने हैं और कौन से नहीं पहन रहे हैं। ये क्यों हो रहा है, क्योंकि अवस्था चल रही है विकास, यानी हमने विश्वास किया, फिर आत्मनिर्भरता आई और अब क्या कर रहे हैं, पहल कर रहे हैं। यहाँ पर क्या होगा, वो पहल कर रहा है और माता पिता उसको पहल करने के अवसर देते हैं तो, तो बच्चे में क्या होगा, पॉजिटिव जो मनोसामाजिक शक्ति है, यानी वो आत्मनिर्भरता, उद्देश्य, यानी पहल करेगा तो उस पहल का क्या होगा, कोई ना कोई उद्देश्य होगा। तो मनोसामाजिक जो शक्ति है या बुनियादी जो नैतिकता है वो कौन सी होती है, वो इस अवस्था में होती है उद्देश्य। उसका कोई ना कोई उद्देश्य होता है, उस उद्देश्य को लेकर वो क्या करता है, पहल करता है। तो बालक का उद्देश्य निश्चित होगा और उसके अनुसार वो क्या करेगा, व्यवहार करेगा। अन्यथा क्या होगा, धीरे धीरे उसमें अपराध बोध आ जाएगा, क्योंकि नेगेटिव अगर चल रहा है, पहले से अविश्वास है, अविश्वास के बाद क्या आया, हमने कहा आत्मनिर्भरता बनाम शंका या लज्जा, उसको शंका या लज्जा का हुआ तो यहाँ क्या होगा, अपराध बोध होगा कि नहीं ये काम मैं नहीं कर सकता, क्योंकि पहले से ही उसमें क्या है, अविश्वास है, शंका और लज्जा है, तो वो इन कार्यों को करने से पहले से ही क्या होगा, डरेगा, उसे लगेगा मैं ये कार्य नहीं कर सकता। तो यहाँ नेगेटिव भी होगा, पॉजिटिव भी होगा। याद क्या है, वापिस वही तीसरी अवस्था क्या है, पहल बनाम अपराध बोध। आयु वर्ग क्या है, तीन वर्ष से पाँच वर्ष। इसमें करता क्या है, अपने आत्मनिर्भर व्यवहार की क्या करता है, पहल करता है। जैसे घर के छोटे छोटे कार्यों में मदद करना, अपनी पसंद के कपड़े पहनना और छोटे जो पालतू जानवर है उन पालतू जानवरों की देखभाल करना भी शुरू कर देता है। और इस अवस्था में जो मनोसामाजिक शक्ति या बुनियादी नैतिकता का विकास होता है वो होता है उद्देश्य, यानी किसी न किसी उद्देश्य को ध्यान में रखकर क्या करता है, व्यवहार करता है। तो देख लें आराम से इसको एक बार, तो बिल्कुल क्लियर है स्थिति हमारे सामने। तीसरी अवस्था हमने ली पहल बनाम अपराध बोध, विश्वास, विश्वास के बाद क्या आया, आत्मनिर्भर, और अब आत्मनिर्भर व्यवहार की क्या कर रहा है, पहल कर रहा है। बिल्कुल तीनों जोड़ा है, विश्वास, आत्मनिर्भरता और पहल, इस रूप में आगे चल रहा है। यहाँ पहल प्रारंभ कर दी। अब आगे बढ़ते हैं अवस्था में। चौथी अवस्था परिश्रम, या इसको हम कहते हैं उद्यमिता।
बनाम हीन भावना। इंपॉर्टेंट अवस्था क्यों है इंपॉर्टेंट, आगे बताएंगे सवाल के अकॉर्डिंग। देखिए, पहली बात आती है आयु वर्ग। आयु वर्ग हमने तीन ले लिए, चौथी अवस्था है, चौथा आयु वर्ग है। जीरो से अठारह माह, अठारह माह से तीन वर्ष, तीन से पाँच वर्ष, और यहाँ ले लेते हैं छः से बारह वर्ष। ठीक है, छः से बारह वर्ष। इसका मतलब एक चीज़ हमारे सामने हुई क्लियर कि ये अवस्था है वो छः से बारह वर्ष है, यानी ये कौन सी अवस्था है, ये बाल्य अवस्था का काल है। कौन सी अवस्था है? बाल्य अवस्था का काल है। तो यहाँ सवाल बनता है कि बाल्य अवस्था में किन दो चीज़ों के मध्य संघर्ष चलता है, तो वो संघर्ष ध्यान रखना, उद्यमिता बनाम हीन भावना कहें या परिश्रम, परिश्रम कहें उद्यम कहें एक ही चीज़ है, ठीक है ना। दोनों शब्द आए तो दोनों मैंने लिख दिए हैं कि परिश्रम कहें चाहे उद्यम कहें, बनाम क्या है, हीन भावना। काल कौन सा है, यह बाल्य अवस्था का काल है। अब क्या होगा, विश्वास मजबूत है, आत्मनिर्भर व्यवहार आ गया, उसकी पहल करना सीख गया, तो अब यहाँ क्या करेगा, परिश्रम करेगा, उद्यम करेगा। यानी माता पिता या शिक्षक, माता पिता या शिक्षक, जो माता पिता या शिक्षक है वो बालक को जो भी जिम्मेदारी देंगे वो उस जिम्मेदारी को क्या है, पूर्ण करने का प्रयास करेगा। पूर्ण करने का क्या है, पूर्ण प्रयास करेगा ताकि उस जिम्मेदारी को क्या कर सके, पूर्ण कर सके। दूसरा, बालक कार्य के लिए बहुत जल्दी तैयार हो जाता है। किसी भी कार्य के लिए आप कहोगे तो वो जल्दी से जल्दी क्या होगा, तैयार होगा कि मैं ये कार्य कर सकता हूं। आप कोई भी काम कहो बाल्यावस्था में, क्योंकि बाल्यावस्था को हम क्या कहते हैं, खेल आयु, गैंग एज, इसमें परिश्रम, सृजनात्मकता का विकास, रचनात्मकता का विकास, संग्रह की प्रवृत्ति, निरुद्देश्य भ्रमण की प्रवृत्ति, ये सारी विशेषताएं हमने बाल्यावस्था के लिए। तो वही बाल्यावस्था है, यानी किसी कार्य के लिए क्या होगा, फट से तैयार हो जाएगा, कि जिम्मेदारी लेगा। क्यों? क्योंकि पहले से विश्वास, आत्मनिर्भरता और पहल वो कर चुका है। घर के छोटे मोटे कार्यों में पहल कर दी, अब घर से बाहर निकलेगा, समाज में, विद्यालय में, वो कहेगा ये कार्य मैं कर सकता हूँ, मुझे जिम्मेदारी दीजिए, मुझे ये कार्य दीजिए, सबसे आगे दौड़कर वो कार्य करना शुरू करेगा। तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है वो हर कार्य के लिए क्या होगा, तैयार होगा। दूसरा एक इंपॉर्टेंट फैक्ट, इस अवस्था को उद्योग आयु अलग से सवाल बन सकता है, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का फैक्ट है कि उद्योग आयु किस अवस्था को कहा जाता है। तो उद्योग आयु है वह इसी परिश्रम या उद्यमिता या हम कहें बाल्य अवस्था का जो काल है वो उद्योग आयु के नाम से जाना जाता है। अब उद्योग आयु का मतलब ये नहीं है कि बच्चे को उद्योग में लगा दो, यहाँ उद्योग आयु का मतलब है उद्योग, परिश्रम करना। इसीलिए तो हमने बात क्या की है, परिश्रम की बात की है, कार्य के लिए तैयार होगा और अवस्था का नाम ही क्या है, उद्यमिता या परिश्रम की योग्यता। यानी बालक क्या करेगा, उसमें उद्यम है, उद्योग की आयु है, यानी वह परिश्रम के लिए तैयार रहेगा। किसी भी प्रकार का कार्य, किसी प्रकार की जिम्मेदारी दी जाए तो वो निश्चित रूप से उसको पूरा करने का प्रयास करता है। तो बालक में उद्यमिता का विकास होगा, परिश्रम का विकास होगा। और यदि इसके नेगेटिव रहा तो बालक धीरे धीरे क्या होगा, बालक में हीन भावना आ जाएगी, क्योंकि पहले से अविश्वास, शंका या लज्जा, अपराध बोध, ये चीज़ चल रही है तो बच्चे में हीन भावना आएगी कि मैं तो परिश्रम कर ही नहीं सकता, मैं तो उद्यम कर ही नहीं सकता, क्योंकि पहले से उसमें क्या है, नेगेटिव है, नकारात्मकता की विकास है। तो जब नकारात्मक चलेगी तो निश्चित रूप से उसमें आगे भी यही चीज़ें विकास होगा। फिर बात हमारी आती है कि इसमें कौन सी बुनियादी नैतिकता, जो हमने बात की, बुनियादी नैतिकता कहें या मनोसामाजिक शक्ति कहें, कि इस अवस्था में जो बुनियादी नैतिकता है या जो मनोसामाजिक शक्ति है वो कौन सी होगी। तो हमने क्या लिया, पहली में आशा, दूसरी में क्या लिया, इच्छा शक्ति, तीसरी में हमने लिया उद्देश्य, या हम लेंगे सामर्थ्य <clears throat> सामर्थ्य या इसको कहते हैं योग्यता। यहाँ बच्चे में क्या होगा, सामर्थ्य और योग्यता का क्या होगा, विकास होगा। तो बुनियादी नैतिकता कहें या मनोसामाजिक शक्ति कहें, एक ही बात है। तो अगर परिश्रम करेगा, उद्यम करेगा तो उसमें क्या होगा, सामर्थ्य की और योग्यता की विकास होगी, उसकी एबिलिटी, उसकी कैपेसिटी, इसमें क्या होगा, परिवर्तन होगा और उससे लगेगा वास्तव में ये कार्य क्या है, मैं अच्छे ढंग से कर सकता हूँ। तो सिंपल है, याद रखना। इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट क्या है, काल कौन सा है, बाल्यावस्था का। बाल्यावस्था के मध्य किन के मध्य संघर्ष चलता है, परिश्रम और उद्यमिता बनाम हीन भावना। इस आयु को क्या कहा जाता है, उद्योग आयु भी कहा जाता है, क्योंकि परिश्रम करने पे बालक विश्वास रखता है। माता पिता और शिक्षक उसको जो भी जिम्मेदारी देंगे वो उसको पूर्ण करने के लिए तैयार रहेगा। छोटे मोटे कार्यों के लिए भी हमेशा क्या रहता है, तैयार रहता है। ये इस अवस्था की प्रमुख विशेषता है। आगे बढ़ते हैं, पांचवी अवस्था लेते हैं, पहचान या भूमिका निर्वाह या तादात्मिकता बनाम भूमिका भ्रांति।
ठीक है, क्या अवस्था है? पहचान भी कहते हैं, भूमिका निर्वाह भी कहते हैं, तादात्मिकता भी कहते हैं। तीनों वर्ड एग्जाम में अलग अलग आ चुके हैं, तो मैंने तीनों शब्द ले लिए ताकि आपको फिर कंफ्यूजन नहीं हो कौन सा शब्द आ गया। मतलब एक ही है। यह अवस्था कौन सी है? बाल्य अवस्था के बाद जो अवस्था आती है, यानी जो है किशोर अवस्था, आंधी तूफान का काल, विद्रोह संघर्ष का काल, जीवन का सबसे कठिन काल। हमने परिभाषाएं ली है सभी, तो आपको याद होगा कठिन काल किसने कहा है? किलपैट्रिक ने कहा है। विद्रोह आंधी तूफान का किसने कहा है? स्टेनले हॉल ने कहा है। तो वो अवस्था के रूप में, तो ये जो आयु वर्ग है, ये अवस्था है या जो ये आयु वर्ग है, वो आयु वर्ग है किशोरावस्था का, यानी 12 से 18 वर्ष, 12 से 18 वर्ष। तो 12 से 18 वर्ष मतलब यह किशोरावस्था का काल है, किशोरावस्था का काल या अवस्था। ठीक है, ये किशोरावस्था का समय है। अब क्या होगा? पिछली अवस्था थी उसमें क्या था? परिश्रम था, उद्यम था, उद्यम का विकास हुआ। तो अब बालक जब किशोर अवस्था में आता है तो हमने अवस्थाओं में, विशेषताओं में पढ़ा था खुद की पहचान का निर्माण करना। वो पहचान बनाना चाहता है, उसको भविष्य की चिंता होती है, उसको रोजगार की चिंता होती है, सक्रिय दल का सदस्य होता है, तो कई प्रकार की समस्या भी आती है, सांवेगिक अस्थिरता की समस्या, समायोजन की समस्या। तो ये बात भी हमने डिस्कस की है। तो यहाँ क्या बात आई है? यहाँ बात आई है बारह से अठारह वर्ष ये किशोरावस्था का काल है। क्लियर? यहाँ क्या है? पहचान, भूमिका निर्वाह और तादात्मिकता। यानी जो किशोर है, बात किसकी कर रहे हैं? किशोरावस्था है, यानी जो किशोर है, किशोर क्या करेगा? किशोर अपनी पहचान स्थापित करना चाहेगा, पहचान बनाना चाहता है। पहली चीज, सबसे पहले क्या है? जो किशोर है अपनी पहचान बनाना चाहता है। फिर वह विभिन्न प्रकार की भूमिकाएं इंपॉर्टेंट है, जीवन के लिए इंपॉर्टेंट है, सवाल के लिए तो है ही, लाइफ के लिए भी ये चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर व्यक्ति इस चीज़ को समझ जाए तो वास्तव में वो जीवन में क्या हो सकता है? सफल हो सकता है। कैसे हम डिस्कस करते हैं विभिन्न प्रकार की भूमिकाएं। भूमिकाएं कैसी? एक बच्चा है, एक बालक है, वो क्या है? छात्र भी हो सकता है। एक बालक है, विद्यार्थी है, किशोर है, वो भाई भी हो सकता है, वह बहन भी हो सकती है, वो धीरे धीरे माता, धीरे धीरे पिता, धीरे धीरे मित्र। ये क्या है? ये भूमिकाएं हैं, जीवन के अलग अलग रोल हैं। ये क्या है? विभिन्न प्रकार की भूमिकाएं। तो एक किशोर होता है, उसको क्या है? विभिन्न प्रकार की भूमिकाओं का निर्वाह करना पड़ता है। घर में उसे लगे छोटा भाई है तो छोटे भाई के रूप में, बड़ी बहन है तो बड़ी बहन के रूप में, यानी जो भूमिका उसे मिली है अपने परिवार में, अपने समाज में, यदि वह इन भूमिकाओं में एकीकरण कर लेता है, क्या कर लेता है? एकीकरण कर लेता है, तो क्या होता है? तो उसका सफल होता है, यानी विकास है वो सफल है और वो सफलता को प्राप्त करता है।
विभिन्न प्रकार की भूमिकाएं। मैं क्या कहता हूं, अगर आप स्टूडेंट हो तो आप स्टूडेंट, जब आप स्कूल जाते हैं तो आप में चाहे टैलेंट हो, हम कभी सोचते हैं कि मुझे टीचर से ज़्यादा नॉलेज है, लेकिन हम वहाँ क्या है, हम स्टूडेंट है तो हमारे जो गुण है वो स्टूडेंट होने चाहिए। पेरेंट्स से कई बार विद्रोह की स्थिति आती है, तो हमेशा याद रखना आप बेटे हैं और वो क्या है, पेरेंट्स है, माता पिता है। जब आप पेरेंट्स बनोगे तब आपको पता चलेगा कि वास्तव में रोल क्या होता है। तो जीवन में अगर भूमिकाओं को आप समझ लो कि जिस भूमिका में है वो भूमिका, जब आप टीचर बनो तो टीचर की तरह व्यवहार करो, कौन मना कर रहा है। जब आप पेरेंट्स बनोगे तो ठीक है, आप पेरेंट्स की तरह व्यवहार कीजिए, लेकिन जब आप भाई हैं, जब आप बहन हैं, जब आप पति हैं, जब आप पत्नी हैं, तो जिस भूमिका में हैं उसी भूमिका के अनुसार अगर व्यवहार करना सीख जाते हैं तो निश्चित रूप से आपका विकास क्या होगा, अच्छा होगा, आपके रिश्ते अच्छे होंगे और आपका जीवन अच्छा होगा और आप निरंतर क्या है, सफलता के पथ पर बढ़ते रहेंगे। तो यही बात ये समझा रहा है, हम कोई फालतू बात नहीं ले रहे, इसी बात को कह रहे हैं कि जो किशोर है वह विभिन्न प्रकार की भूमिकाओं में एकीकरण करते हुए आगे बढ़ता है तो निश्चित रूप से वो क्या होगा, सफलता को प्राप्त कर लेता है और अपनी क्या बना लेता है, अपनी पहचान बना लेगा, अपनी एक पहचान होगी, लोग उसको जानेंगे कि वास्तव में बेटा हो तो इसके जैसा, वास्तव में स्टूडेंट हो तो इसके जैसा, वास्तव में टीचर हो तो इसके जैसा। इसका मतलब क्या हुआ, उसकी पहचान बन गई। वरना क्या होगा, धीरे धीरे उसको क्या होगा, अपनी खुद की भूमिका का पता नहीं चलेगा और भूमिका भ्रांति का शिकार हो जाएगा। उसे खुद नहीं पता कि ना तो मैं एक अच्छा स्टूडेंट हूँ, ना ही अच्छा टीचर बन पाया, ना अच्छा पेरेंट्स बन पाया, ना अच्छा मित्र बन पाया और ना अच्छा भाई या बहन बन पाया। इसीलिए क्या होगा, उसे खुद भ्रांति हो जाएगी कि वास्तव में मेरी पहचान क्या है, मेरी भूमिका क्या है, तो वो नेगेटिव चला जाएगा। और अगर वास्तव में इन भूमिकाओं को निभा लेता है, एकीकरण सीख जाता है, जहां भाई है भाई की तरह व्यवहार, जहां स्टूडेंट है स्टूडेंट की तरह व्यवहार, तो क्या होगा, तो निश्चित रूप से वह अपना समाज में, अपने परिवार में अपनी एक क्या बना लेगा, पहचान बना लेगा, अपनी एक पहचान बना लेगा, अपनी भूमिका का निर्वाह कर लेगा और तादात्मिकता समाज के साथ अपनी तादात्मिकता बिठाएगा, उसकी खुद की एक इमेज होगी, खुद की एक पहचान होगी। तो ये इंपॉर्टेंट इसलिए। सवाल वापस क्या पूछेगा यहाँ, किशोरावस्था के मध्य, जो किशोरावस्था का समय है उनके मध्य किन दो चीजों के मध्य संघर्ष चलता है, तो पहचान, भूमिका निर्वाह या तादात्मिकता बनाम भूमिका भ्रांति का शिकार होता है। फिर हमने कहा विभिन्न प्रकार की भूमिकाओं का बालक एकीकरण सीखता है, तो इरिक्सन में ये कौन सी अवस्था है, तो ये अवस्था है भूमिका निर्वाह बनाम भूमिका भ्रांति। जैसा सवाल वैसा समझना है आराम से, कहीं दिक्कत नहीं है, इजी इजी चल रहे हैं। अगली अवस्था लेते हैं, घनिष्ठता बनाम एकांकीपन। घनिष्ठता बनाम एकांकीपन, ठीक है। छठी अवस्था है आयु वर्ग, किशोरावस्था तक हम ले चुके हैं 18 साल तक, तो फिर क्या करते हैं, 18 से 35 वर्ष।
ठीक है, ये अवस्था कौन सी है? छठी। पांच जो अवस्थाएं हैं वो हमने सेम क्या रखी है, जो सिगमंड फ्रायड ने मनोलैंगिक अवस्था का जो आयु वर्ग बताया वो का वो आयु वर्ग है, इसलिए हमने मैच कर लिया, दोनों का याद कर लें, एक जगह आपका काम आ गया। अब थोड़ा सा आगे है छह अवस्था, क्योंकि सिगमंड फ्रायड ने पांच ही अवस्थाएं बताई थी, इन्होंने क्या बताई आगे छह सात आठ, यानी आठ अवस्थाएं बताई है। तो छह की बात करते हैं, ये आयु वर्ग है कौन सा? अठारह से पैंतीस वर्ष का काल है। अब इसमें क्या करेगा, कहते हैं कि जो व्यक्ति है वह व्यक्ति बिना अपनी पहचान खोए, बिना व्यक्ति बिना अपनी पहचान खोए दूसरे लोगों दूसरे लोगों के साथ संबंध बनाता है, वह व्यवहार करता है। ठीक है, क्या कह रहा है? घनिष्ठता, यानी व्यक्ति क्या है, हमने पिछली अवस्था में लिया, अपनी पहचान बना ली, अपनी भूमिका बना ली, विभिन्न परिस्थितियों के साथ क्या कर लिया, तादात्मिकता ग्रहण कर ली। तो अब वो क्या करेगा, अब वो एक प्रकार से क्या है, घनिष्ठता के संबंध, यानी बिना अपनी पहचान खोए, पहचान उसकी रहेगी क्योंकि क्या है, पिछली अवस्था में हमने देखा उसने अपनी पहचान बना ली, एक अच्छे भाई के रूप में, एक अच्छे बेटे के रूप में, एक अच्छे विद्यार्थी के रूप में उसकी एक पहचान है। तो जब अच्छी पहचान होगी, इसका मतलब वह अपनी पहचान खोए बिना क्या रखता है, दूसरे व्यक्तियों के साथ संबंध बनाता है, अच्छे मित्र बनाएगा, रिश्तेदारों के साथ उसका क्या होगा, अच्छा एटीट्यूड होगा, अच्छे संबंध होंगे, टीचर के साथ, मित्रों के साथ, परिवार के साथ, तो क्या होगा, वो अच्छे संबंध बनाएगा और उनके साथ क्या है, व्यवहार करेगा, तो वो उसमें क्या विकास हो जाएगा, घनिष्ठता का विकास हो जाएगा। वहीं दूसरी तरफ उसमें भूमिका भ्रांति है, उसे खुद पता नहीं है उसकी पहचान क्या है, तो क्या होगा, वो नेगेटिव चला जाएगा और किसका शिकार हो जाएगा, वह एकांकीपन का शिकार हो जाएगा। तो जब एकांकीपन का होगा तो नेगेटिव हो जाएगा और पॉजिटिव क्या है, घनिष्ठता का विकास होगा। फिर तीसरी बात, यहां जो बुनियादी नैतिकता या मनोसामाजिक शक्ति, बुनियादी नैतिकता और मनोसामाजिक शक्ति है वो क्या है, प्रेम है, स्नेह है, लव है, स्नेह है, क्योंकि नाम ही क्या है, घनिष्ठता, और घनिष्ठता किस पर आधारित होगी, प्रेम और स्नेह पर, क्योंकि अपनी पहचान बना ली है तो क्या होगा, वह प्रेम और स्नेह पर उसकी शक्ति होगी, इसका उसमें विकास हो जाएगा, वरना व्यक्ति क्या है, एकांकीपन का शिकार हो जाएगा। फिर है उत्पादकता कहें या सर्जनात्मकता कहें बनाम ठहराव, स्टेगनेशन, ठीक है ना, क्रिएटिविटी बनाम स्टेगनेशन कहते हैं। देखिए आयु वर्ग क्या है, आयु वर्ग हमने 18 से 35 ले लिया, तो यहाँ 35 वर्ष से 64 या 65 वर्ष तक ले सकते हैं, वर्ष तक। अब क्या होगा, घनिष्ठ संबंध बन गए हैं, अपनी पहचान का निर्माण कर लिया है, लोगों से घनिष्ठ संबंध है, अच्छा व्यवहार है, तो क्या होगा, अब वो करेगा उत्पादकता और सृजनात्मकता। यानी अब व्यक्ति क्या करेगा, अब व्यक्ति अपने परिवार व बच्चों, अपने परिवार व बच्चों का पालन पोषण करेगा। भाई सीधी सी बात है, अब व्यक्ति है उसका क्या होगा, परिवार होगा, और परिवार के लिए क्या करेगा, वो उसका पालन पोषण करेगा। और जो व्यक्ति है वह केवल अपने परिवार नहीं, अपने परिवार के साथ साथ समाज के बारे में भी, क्योंकि समाज, मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है और वो समाज का अंग है, तो यहाँ क्या होगा, जब घनिष्ठ संबंध है, अब वो क्या कर रहा है, सृजनात्मकता, उत्पादकता, यानी अपने परिवार का क्या करना है, उत्पादन करना है, उनको भरपेट करना है, खाना है, भोजन है, सुरक्षा है, पढ़ाई है, लिखाई है, सभी चीज़ें, यानी यहाँ अपने परिवार का वो पालन पोषण करेगा और अपने परिवार के साथ क्या है, समाज के भविष्य के बारे में भी सोचना शुरू करेगा कि मैं अपने बच्चों या परिवार का कैसे पालन पोषण करूँ, इसके साथ समाज में मेरा क्या योगदान हो सकता है, मैं सामाजिक कार्यों में भी क्या लूँ, रुचि लूँ। तो ये दोनों चीज़ें, यहाँ बच्चा क्या है, वो अपनी सृजनात्मकता, जो क्रिएटिविटी है, रचनात्मकता है, वो प्रारंभ करेगा, और उत्पादकता यानी अपने परिवार है उसका पालन पोषण भी करना किसकी जिम्मेदारी है, उसी की जिम्मेदारी है। तो इसमें जो मनोसामाजिक शक्ति या बुनियादी नैतिकता, एक ही बात है, ठीक है ना, मैं दोनों लिख रहा हूं, या बुनियादी नैतिकता कौन सी होगी, जैसा नाम है वैसा, इसमें क्या है, देखभाल करना। तो जो देखभाल है उस देखभाल करना, या हम कह सकते हैं उत्पादन, देखभाल करना या जो उत्पादन है उस शक्ति का क्या होता है, विकास होता है। किस अवस्था में, सातवीं अवस्था में। तो ये सातवीं अवस्था एज ग्रुप है, पालन पोषण करना। अब बढ़ते हैं आगे और अंतिम अवस्था हम लेते हैं। अंतिम अवस्था, नाम ही अंतिम है, इसका मतलब क्या है, संपूर्ण जीवन आ गया। तो अंतिम अवस्था है वो है संपूर्णता बनाम हताशा या निराशा, हताशा या निराशा। आयु वर्ग, ठीक है, आयु वर्ग कौन सा है? लास्ट अवस्था है हमारी। हमने शुरू कहाँ से किया था? विश्वास से शुरू किया था और हमने पहले बात की थी इरिक्सन ने संपूर्ण जीवन अवधि को क्या है, अवस्थाओं में बांटा है। तो हमने चौसठ या पैंसठ वर्ष तक ले लिया, तो अब यहाँ क्या लेंगे, पैंसठ वर्ष से लगातार, लगातार मतलब जब तक व्यक्ति जिंदा है, जब तक चल रहा है, तब तक उसके जीवन में ये अवस्था अंतिम अवस्था है जो चलती रहेगी। तो अंतिम अवस्था में क्या है? अंतिम अवस्था में वो किसका भाव? संपूर्णता का भाव। यानी इस अवस्था में व्यक्ति क्या करेगा? व्यक्ति संपूर्ण जीवन, संपूर्ण जीवन में किए गए, संपूर्ण जीवन में किए गए कार्यों के साथ रहता है। संपूर्ण जीवन में किए गए कार्यों के साथ रहता है। संपूर्ण जीवन उसने शुरू से लेकर, यानी जब उसका जीवन प्रारंभ हुआ था उस समय से लेकर अब अवस्था में जो आ गया है पैंसठ वर्ष तक, अब वो संपूर्ण कार्यों को याद करेगा। यानी कि मैं जब शैशव अवस्था में था तो मेरा कैसा विकास हुआ था, जब मैं बाल्यावस्था में था मैंने स्कूल में कैसा व्यवहार किया था, अपने मित्रों के साथ कैसा व्यवहार किया था, जब किशोरावस्था में आया मुझे विभिन्न प्रकार की भूमिकाएं थी, मुझे एक अच्छा बेटा बनना था, मुझे एक अच्छा स्टूडेंट बनना था, मुझे एक अच्छा पिता बनना था, तो उस अवस्थाओं में मैंने भूमिकाएं निभाई या नहीं निभाई। फिर मुझे क्या है, घनिष्ठता, अपने मित्रों के साथ व्यवहार साथ घनिष्ठ संबंध बनाने थे। उसके बाद सृजनात्मकता, उत्पादकता, यानी अपने बच्चों का पालन पोषण करना था, अपने समाज के बारे में भी मुझे कुछ योगदान देना था। ये सारी क्रियाएं क्या है, अब उनके बारे में सोचेगा, क्योंकि कार्य नहीं है, लास्ट अवस्था है, तो यहाँ संपूर्ण जीवन में जो कार्य किए उन कार्यों के साथ रहता है और उनके बारे में विचार करता है। और जब इन संपूर्ण कार्यों को, संपूर्ण जीवन में किए गए कार्यों को सोचता है और उससे क्या होता है, उससे यदि वह संतुष्ट होता है, उससे यदि वह संतुष्ट या वह संतोष का अनुभव करता है तो, तो क्या होगा, तो उसमें संपूर्णता का भाव आएगा। किसका भाव आएगा? संपूर्णता का भाव आएगा और वह अपने आप को क्या समझेगा, परिपक्व समझेगा कि हाँ मैंने परिपक्वता के साथ अपने परिवार का जो है पालन पोषण कर लेगा। और यदि वह संपूर्ण किए गए कार्यों से क्या होगा, उसे लगेगा कि मुझे उस समय जो कार्य करना चाहिए था, मुझे उस समय तैयारी करनी चाहिए थी, प्रयोगशाला की भर्ती आई या और कोई भर्ती आई, मुझे तैयारी करनी चाहिए थी, लेकिन मैंने अपना समय बर्बाद किया। तो उस समय सोचेगा यदि उस समय मैं वो सीट निकाल लेता मेहनत करके तो आज ये समय नहीं आता। यानी जिस समय आपको मौका मिल रहा है उस मौके को यूज़ कीजिए, सीधी सी बात है बच्चों। तो स्टूडेंट्स ये आपके सामने है कि दिए गए कार्यों को साथ रहेगा, पॉजिटिव है, संतोष का अनुभव करेगा तो संपूर्णता का भाव आएगा और परिपक्व महसूस करेगा। और वहीं कार्यों के प्रति क्या होगा, यदि निराश होगा तो उसमें निराशा जन्म लेगी, उसमें हताशा आ जाएगी और धीरे धीरे वो क्या है, मृत्यु की तरफ बढ़ते रहेगा या अन्य प्रकार के उसको रोग का शिकार हो जाएगा। अपने आप को निराश समझेगा, हताश समझेगा कि उस समय मुझे ये कार्य करना चाहिए था, मैं नहीं कर पाया, अपने परिवार का पालन पोषण भी मैं सही ढंग से नहीं कर पाया, तो ज़िंदगी क्या है, उसको मृत्यु का डर सताने लगेगा, वो निराश हो जाएगा, हताश हो जाएगा और जीवन में धीरे धीरे निराशा बढ़ जाएगी। इस प्रकार हमने क्या लिया, आठ अवस्थाएं, ठीक है, आठ अवस्थाओं की विशेषताएं, उसका आयु वर्ग और जो बुनियादी नैतिकता है उसका हमने विकास पढ़ा। तो आठों अवस्थाएं हैं, उसको एक बार वापस थोड़ा सा देख लेते हैं। देखिए हमने बात क्या की, अवस्था, और प्रत्येक अवस्था में क्या चलता है, संघर्ष चलता है। ये अवस्था में क्या चलेगा, संघर्ष चलता है, बुनियादी नैतिकता। दूसरा हमने क्या लिया, आयु वर्ग है, कौन सा आयु वर्ग है, किस प्रकार से है। तीसरा हमने लिया <coughs> उसमें जो बुनियादी नैतिकता है या मनोसामाजिक शक्ति है, बुनियादी नैतिकता या मनोसामाजिक शक्ति, एक ही बात है। आयु वर्ग कौन सा है और अवस्था कौन सी है, अवस्था का मतलब दोनों प्रकार का जो संघर्ष चलता है वो कौन सा है, ठीक है। जल्दी वास सॉर्ट करते हैं, तैयार वापस। देखिए विश्वास बनाम अविश्वास, जीरो से अठारह माह, जीरो से अठारह माह, बुनियादी शक्ति कौन सी थी, आशा, ठीक है। शॉर्ट, ताकि आपको शॉर्ट फार्मूला हो, याद क्या करना है उसके अनुसार, तो मैं थोड़ा सा जल्दी लिख रहा हूं। विश्वास के बाद अच्छा विश्वास हुआ तो क्या हुआ, आत्मनिर्भरता, उसमें आत्मनिर्भरता का विकास हुआ। आत्मनिर्भरता बनाम शंका या लज्जा, ठीक है, बनाम वर्सेस 18 से 3 वर्ष क्या था, will power, इच्छा शक्ति, ठीक है। तीसरा पहल, पहल कर रहा है, पहल बनाम अपराध बोध, ठीक है, चौथा परिश्रम या उद्यमिता वर्सेस कर दें, बनाम कर दें, एक ही बात है, वर्सेस हीन भावना। पांचवा पहचान या भूमिका निर्वाह वर्सेस भ्रांति यानी भूमिका भ्रांति। ठीक है, छठा घनिष्ठता वर्सेस एकांकीपन। सातवां घनिष्ठता के बाद क्या कहा, उत्पादकता या सृजनात्मकता, एक ही बात है, वर्सेस ठहराव। और लास्ट हमने ले लिया संपूर्ण जीवन है, संपूर्णता वर्सेस हताशा या निराशा। ठीक है, एज ग्रुप क्या था, जीरो से अठारह में अठारह से तीन, फिर तीन से पांच वर्ष। ठीक है, ये तीन आ गई। फिर हमने कहा था छह से बारह यानी बाल्यावस्था का काल, फिर बारह से अठारह किशोरावस्था का काल, फिर हमने ले लिया अठारह से पैंतीस प्रौढ़ावस्था का काल, फिर हमने लिया पैंतीस से चौसठ या पैंसठ, और लास्ट हमने ले लिया पैंसठ से लगातार। हमने कहा आशा, होप का विकास हुआ, फिर क्या हुआ, इच्छा शक्ति का विकास हुआ, फिर क्या हुआ, उद्देश्य के अनुसार वो क्या करता है, पहल करता है, जैसा उद्देश्य होगा उस उद्देश्य के अनुसार क्या करेगा, पहल करेगा। फिर आया हमने लिया परिश्रम, तो परिश्रम या योग्यता, हमने कहा परिश्रम कर दें, या हमने कहा था योग्यता या सामर्थ्य, योग्यता है, सामर्थ्य है, इसका विकास होगा। फिर है कर्तव्य परायणता, कर्तव्य परायणता या निष्ठा, कई बार निष्ठा भी देते हैं, तो कर्तव्य परायणता या क्या होगा, निष्ठा होगा। फिर क्या है, प्रेम या स्नेह, प्रेम या स्नेह। फिर आता है देखभाल, और लास्ट होता है परिपक्वता, परिपक्वता। ठीक है, सिंपल है, आराम से याद करते हैं, एक बार लास्ट रिवीजन लेते हैं। देखिए इरिक्सन ने कितनी अवस्थाएं मानी? आठ अवस्थाएं मानी। जिंदगी की शुरुआत कहाँ से करता है? वो विश्वास से शुरू करता है। विश्वास का क्या है? जीरो से अठारह माह। कौन सी मनोसामाजिक शक्ति का विकास होता है? आशा के साथ। तो इमेज बनाइए कि जीवन शुरू कर रहा है, क्या कर रहा है? विश्वास के साथ। ये विश्वास शुरुआत हुई। फिर अगर विश्वास अच्छा है तो बालक क्या करेगा? आत्मनिर्भरता। एज ग्रुप 18 से 3 वर्ष, यानी क्या है? इच्छा शक्ति। और यहाँ अगर हम जीन सिगमंड फ्रायड को लें तो सिगमंड फ्रायड की ये जो अवस्था थी वो अवस्था कौन सी थी? मुख अवस्था। ठीक नहीं थी मुख अवस्था या मुखी अवस्था, ये थी वो कौन सी थी? गुदा अवस्था। तीसरी अवस्था है उसको कौन सी थी? लैंगिक अवस्था। चौथी कौन सी थी? हमने कहा था चौथी अवस्था है फॉलिक अवस्था। ठीक है, फॉलिक अवस्था। फिर थी जननांगीय या जिनेटियल, इंग्लिश में कहें जिनेटियल। तो मुख अवस्था, मुखी अवस्था, गुदा अवस्था, लैंगिक अवस्था, फॉलिक स्टेज या लेटेंसी, हमने कहा था लेटेंसी के रूप में। ठीक है, जो दृश्य अवस्था हमने क्या कहा था हिंदी में अगर कहा जाए तो अदृश्य, अदृश्य या छिपी हुई अवस्था, जिसे हमने कहा था काम शक्ति है वो क्या होती है? छिप जाती है, अदृश्य हो जाती है, जिसे हमने कहा था ये लैंगिक अदृश्य अवस्था और जननांगी अवस्था। तो यहां अगर कंफ्यूजन में तुलना में सवाल पूछ ले कि सिगमंड फ्रायड के अनुसार जब लैंगिक अवस्था चल रही थी उस समय इरिक्सन के किन के मध्य संघर्ष था, तो ये भी डिफिकल्ट सवाल अगर बनता है तो भी हम याद कर सकते हैं कि तीन अवस्थाएं, पांच अवस्थाएं, यही आयु वर्ग है और इन्हीं के अनुसार क्या है यहाँ चल रहा है, तो सीधा सा है। फिर क्या करेगा? पहल, तो इन तीन अवस्थाओं को पहले जोड़ लो, तीन अवस्थाओं को क्या करेंगे? पहले पता करेंगे, यानी विश्वास, आत्मनिर्भरता और क्या कर रहा है? पहल कर रहा है। ये क्या है? शेष अवस्था और बाल्यावस्था से पहले पहले अवस्था है, तीन याद हो गई। फिर क्या करना है? फिर आती है परिश्रम की अवस्था, यानी परिश्रम कहाँ आएगा? परिश्रम जो काल है वो कौन सा काल है? वो बाल्य अवस्था का काल है, ये बाल्य अवस्था का काल है। ये कौन सा है? किशोरावस्था का। तो यहाँ सवाल बनते हैं इंपॉर्टेंट दोनों में, कहेगा किशोरावस्था में किसके मध्य संघर्ष चलता है, तो पहचान है, भूमिका निर्वाह है, बनाम क्या है? भ्रांति, यानी भूमिका की जो भ्रांति है, कंफ्यूजन है, रोल का कंफ्यूजन आ जाएगा, वो कहाँ आएगा? किशोर अवस्था में। फिर सिंपल है, ये अलग याद करना है, ये अलग, फिर इन तीनों को चाहे साथ याद कर लें कि घनिष्ठता होगी, फिर उत्पादकता है और लास्ट में क्या है? संपूर्णता का भाव आ जाएगा। और इनके अनुसार इसमें उद्देश्य शक्ति, परिश्रम, कर्तव्यपरायणता, प्रेम या स्नेह, देखभाल और परिपक्वता। बिल्कुल दो बार आपके लिए दो बार समझा दिया मैंने, क्योंकि इंपॉर्टेंट है, एक सवाल बन रहा है। आपकी एक सवाल के लिए इतनी मेहनत है तो मेहनत आपको भी करनी है, आपको इन चीज़ों को जोड़ना है, याद करना है। मैंने इजी तरीके से, आसान से, बिल्कुल आपके लेवल पर आकर एक एक चीज़ को समझाया है। दोबारा मैंने लिख के भी एक एक चीज़ आपको बताई है। आपको क्या करना है, रिविज़न करना है। इतना आसान तरीके से समझाएंगे ताकि आपको आराम से चीज़ क्या है समझ में आ जाए। बस आपको क्या करना है, रिविज़न करना है। कहाँ कहाँ सवाल बन रहे हैं, सब सवालों के अकॉर्डिंग। कौन सी अवस्था में किसके मध्य संघर्ष है, किशोरावस्था में कब है, बाल्यावस्था में कब है, कौन सी मनोसामाजिक शक्ति या बुनियादी नैतिकता का विकास होता है। बस हमें पॉइंट वाइज पॉइंट याद करना है। वापस एक बार एक मिनट का रिवीजन। पहला सवाल, मनोसामाजिक सिद्धांत किसने दिया? इरिक्सन ने। कितनी अवस्थाएं बताई? आठ अवस्थाएं। शुरुआत कहां से होती है? विश्वास के साथ। और एंड कहां होता है? संपूर्णता के साथ। ठीक है, विश्वास से शुरू हुआ और संपूर्णता पे आई। फिर बाल्यावस्था का ध्यान रखना, बाल्यावस्था में थोड़ा सा आपको कंफ्यूजन ये कर सकता है, यूं यहां है परिश्रम, यहां पहचान है, दोनों प प पे, इसलिए ध्यान रखना, जोड़ना है। पहले से बता रहा हूं, कंफ्यूजन प प आता है तो कंफ्यूजन के पहचान परिश्रम। फिर बालक क्या होता है कि किशोरावस्था की कौन सी है, तो सीधा सा ध्यान रखो, पहचान कब बनाएगा? पहचान एक किशोर बनाना चाहता है, जबकि बाल्यावस्था में क्या है, परिश्रम कर रहा है, दौड़ भाग कर रहा है, बिना उद्देश्य भ्रमण की प्रवृत्ति है, तो क्या है उसको जोड़ो, याद करो ताकि कंफ्यूजन नहीं हो। रटना नहीं है, मैं रटने पे बल नहीं देता, समझने पे देता हूं, इसीलिए आपको इतनी चीजें समझा रहा हूं। बाकी पॉइंट लिख देता और आपको आराम से लिखवा देता, उसका उद्देश्य नहीं। हमारा उद्देश्य है कि आप सफल हो, आप एग्जाम में सफल होंगे तभी हमारा उद्देश्य क्या होगा, सफल होगा। इसलिए बिना टेंशन के चीज़ों को आराम से याद करें तो जोड़ लें। बालक है क्या है, वो परिश्रम कर रहा है बाल्यावस्था में, और पहचान, अपनी पहचान बनानी है, भूमिका निर्वाह करना है, ये कौन सी अवस्था है, ये किशोरावस्था है। तो इसको हमने अलग कर लिया, याद कर लिया, मेमोरी में फीड कर लिया, याद हो गया। फिर ये याद हो गई, शुरुआत विश्वास से हुआ, एंड कहाँ है, संपूर्णता का एंड है। शुरुआत कहाँ होती है, आशा के साथ, और जब पूर्ण परिपक्व हो जाएगा तो पूर्ण परिपक्वता की आयु कहा जाएगी, जब अपने संपूर्ण जीवन में किए हुए कार्यों के वो साथ रहता है तो उसे हम संपूर्ण कहते हैं। तो बिल्कुल आराम से याद कीजिए, अटेंशन के साथ कीजिए, रुचि के साथ बने रहे तो कहीं दिक्कत नहीं है। मनोविज्ञान बिल्कुल आपको एक अच्छा सब्जेक्ट लगेगा, ईजी लगेगा, बस साथ साथ जुड़े रहें, पढ़ते रहें। नेक्स्ट में दूसरा सिद्धांत हम लेंगे, ठीक है। तब तक के लिए रुचि के साथ रिवीजन करते रहें। धन्यवाद।